नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल से train की जनरल या अनरिजर्व टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। train में टिकट बुकिंग के कई सारी कैटेगरी होती हैं, जैसे first AC, second AC, third AC, sleeper और जनरल। And I am sure हम सभी ने कभी न कभी जनरल train की टिकट से यात्रा जरूर की होगी। जब भी हम general ticket लेने जाते हैं विंडो पे तो हमें मिलती है बहुत लंबी लाइन और हमारा बहुत सारा समय टिकट के लिए लाइन में लगे लगे ही निकल जाता है। अगर हम online train ticket की बात करें तो अभी तक सिर्फ रिजर्वेशन कैटेगरी की टिकट ऑनलाइन बुक हुआ करते थे, लेकिन रेलवे ने अब general ticket booking का भी ऑप्शन दे दिया है थ्रू मोबाइल एप्लीकेशन, जिसके जरिए आप general ticket भी मोबाइल से ही आप बुक कर सकते हैं। रेलवे ने general train ticket book करने के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिसका नाम है uts ऑन मोबाइल। इस ऐप की मदद से यात्री अब बिना लाइन में लगे अपने मोबाइल से ही train की टिकट बुक कर सकते हैं और उसका ऑनलाइन भुगतान भी कर सकते हैं। मैं आज आपको पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल से general train की टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलते हैं हम अपने मोबाइल की स्क्रीन पे।
मोबाइल के ज़रिए train की general ticket बुक करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। फिर यहाँ पे आपको uts ऑन मोबाइल इसको सर्च करना है। इसका इंटरफेस कुछ ऐसा दिखेगा, आप देख पा रहे होंगे कि 10 मिलियन प्लस डाउनलोड है। तो ये ऐप पूरी तरीके से सुरक्षित है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने डाउनलोड कर रखा है इसलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा इसमें। तो इसमें अगर आप पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो हमें इस पर रजिस्टर पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है, आपका नाम देना है, एक पासवर्ड देना है, उसी पासवर्ड को कंफर्म करना है, जेंडर सेलेक्ट करना है। पूरा डिटेल फिर करने के बाद यहाँ पे I accept the uts इसको क्लिक करना है और रजिस्टर करना है। रजिस्टर करते समय आपको ये ध्यान रख लेना है कि आपके मोबाइल की जीपीएस लोकेशन ऑन हो। अब एक रजिस्टर पे क्लिक करना है। आपने जो मोबाइल नंबर डाला है इसमें, उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डाल के वैलिडेट करना है। अब आपको लॉगिन पे वापस आ जाना है और फिर से आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आपने अभी रजिस्ट्रेशन में डाला था। लॉगिन करने के बाद ऐप का इंटरफेस कुछ ऐसा दिखेगा जिसमें आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे, normal booking, quick booking, platform booking, seasonal booking, QR booking. मतलब नॉर्मल बुकिंग का मतलब है कि आप general ticket बुक करना चाहते हैं, क्विक बुकिंग मतलब तुरंत बुक करना चाहते हैं जल्दी से, प्लेटफॉर्म टिकट मिल जाएगी इस पर आपको। सीजनल बुकिंग मतलब अगर आप फ्रिक्वेंट ट्रैवलर हैं तो आपका सीजनल पास बन जाएगा इसमें।
क्योंकि हमें नॉर्मल टिकट बुक करनी है तो हम इस ऑप्शन को चूज करेंगे। अब यहाँ पे नॉर्मल का ऑप्शन आपको दिख रहा है। नॉर्मल टिकट बुकिंग में जो पहला ऑप्शन है बुक एंड ट्रेवल पेपरलेस, इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है वो मैं आपको बता देता हूँ।
पेपरलेस टिकट बुक करने के लिए यात्री के पास जीपीएस सुविधा वाला स्मार्टफोन होना जरूरी है और बुक करने के दौरान उसकी लोकेशन ऑन होनी चाहिए। टिकट बुकिंग के दौरान आपकी लोकेशन चेक की जाएगी, कहीं आप train के अंदर तो नहीं है अथवा प्लेटफॉर्म के अंदर तो नहीं है। ऐसी कंडीशन में अगर आप train के अंदर अथवा प्लेटफॉर्म के अंदर हैं तो आपकी टिकट बुक नहीं होगी। दूसरा रूल है पेपरलेस टिकट को कैंसिल नहीं कराया जा सकता है। पेपरलेस टिकट बुक करने के एक घंटे के भीतर यात्रा शुरू कर देनी होती है। तीसरा रूल है प्लेटफॉर्म टिकट को भी इस मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए बुक किया जा सकता है। यदि यात्री मोबाइल पर टिकट नहीं दिखा पाता है तो ऐसी स्थिति में उसे बिना टिकट ही माना जाएगा।
मोबाइल से पेपर टिकट बुक करने के बाद यात्री को रेलवे स्टेशन पहुंचकर वहां पे लगी एटीबीएम मशीन, मतलब जो ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन है, उससे प्रिंट निकालना होगा और इसके लिए अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और बुकिंग आईडी मशीन में डालनी होगी। दूसरा रूल यह है कि प्रिंटेड टिकट ऑप्शन के जरिए टिकट बुक करने पर यात्री के पास उसका प्रिंट होना जरूरी है, क्योंकि चेकिंग के दौरान प्रिंट नहीं मिलने पर उसकी यात्रा को बिना टिकट माना जाएगा। एटीबीएम मशीन से टिकट का प्रिंट आउट लेने के एक घंटे के अंदर यात्रा का शुरू हो जानी चाहिए। पेपर टिकट को कैंसिल भी करवाया जा सकता है। इसके लिए यात्री को प्रिंट लेने के बाद काउंटर पर जाना होगा या फिर वो प्रिंट लेने से पहले ऐप के जरिए भी ऐसा कर सकते हैं। दोनों ही मामलों में कैंसिलेशन फीस लगेगी। तो ये जो रूल है लोकल टिकट बुक करने के, ये रूल आपको जान लेना बहुत ज़रूरी था टिकट बुकिंग से पहले। नॉर्मल बुकिंग में आप यहाँ पे आप अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको पेपरलेस बुक करना है कि विद पेपर बुक करना है। तो मैं यहाँ पे विद पेपर बुक करता हूँ। तो सबसे पहला ऑप्शन है डिपार्ट फ्रॉम स्टेशन, आप यहाँ पे नाम डालें। अब मैं यहाँ पे नाम डालता हूँ, मान लीजिए अलवर। जो हमारा डेस्टिनेशन है वो मैं टाइप करता हूँ। मैं अलवर से बांदीकुई का टिकट बुक करना चाहता हूँ। अब मैं नेक्स्ट करूँगा। इसमें यहाँ पे आपको नॉर्मल में पैसेंजर का डिटेल डालना है, एक है या एक से ज़्यादा है वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। मान लेते एक है अडल्ट, बच्चे कितने हैं वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे आपको train टाइप सिलेक्ट कर लेना है कि आपको मेल या एक्सप्रेस का टिकट चाहिए अथवा सुपरफास्ट का चाहिए, तो हमें मेल एक्सप्रेस का टिकट चाहिए। क्लास ऑब्वियस आपका सेकंड रहेगा। तो यहाँ पे आपको पेमेंट ऑप्शन चूज कर लेना है कि आप टिकट का पेमेंट किस मोड से करना चाहेंगे। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक और वॉलेट का ऑप्शन मिलता है, दूसरा pay using debit card, credit card, net banking और यूपीआई। यहाँ पे आप अपनी सुविधा अनुसार पेमेंट मोड को चूज कर सकते हैं। गेट फेयर, तो यहाँ पे जो भी आपने स्टेशन चूज किया, जैसे अलवर से बांदीकुई, इसका किराया आ जाएगा टोटल फेयर। अब आपको प्रोसीड करना है बुक टिकट पे, बुक टिकट करना है। यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन आ जाते हैं। तो मान लीजिए मैं इसमें से पेटीएम सेलेक्ट करता हूँ और पेमेंट करता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं, आपके रजिस्टर्ड नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा।
उसको आपको वेरीफाई करना है। अब यहाँ पे आपके जो भी पेटीएम में बैलेंस होगा वो यहाँ पे दिखा देगा। अगर आपको पेटीएम से टिकट बुक करना है तो आप इसको पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपकी टिकट बुक होके आ गई है। आप वापस विंडो पे आ गए हैं। अगर आपको बुक की हुई टिकट को आपको देखना है दोबारा तो आप इस पे जा सकते हैं और यहाँ से आपको आपकी बुक की हुई टिकट मिल जाएगी।
उम्मीद है दोस्तों, जो अभी हमने स्टेप्स आपको बताया उन स्टेप्स को फॉलो करते हुए आप जनरल ट्रेन की टिकट बुक कर सकते हैं और एक लंबी लाइन में लगने से बच सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए, जिससे कि हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स चैनल पे लेके आते रहते हैं। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। नमस्कार, जय हिंद।